हेलो दोस्तों, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूं इस ज़बरदस्त वीडियो में। और आप यहां पे आए हैं तो सिंपल सी बात है कि आप gd&t के बारे में जानना चाहते हैं। तो इसके लिए straightness, flatness, circularity, line of profile, surface profile, angularity, इन सभी की वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी है। और आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा परपेंडिकुलरिटी, जिसके बारे में हम जानेंगे कि परपेंडिकुलरिटी को चेक कैसे करते हैं और परपेंडिकुलरिटी होती क्या है। अभी दो मिनट में आप सीख जाएंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। इससे पहले के जो gd&t के टर्म्स हैं, straightness, flatness, surface of profile, line of profile, इन सब के बारे में मैंने जो बताया है उन वीडियोज़ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर अभी तक उनको नहीं देखा तो पहले उनको देख लीजिए ताकि आपको gd&t के बारे में अच्छे से पता चल सके। अब ज़्यादा देरी न करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। तो भाई जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमारे पास यहाँ एक एग्जाम्पल है जिसमें फीचर कंट्रोल जो फ्रेम है, ये बॉक्स देख रहे हैं, इसको फीचर कंट्रोल फ्रेम बोलते हैं। इसमें दे रखा है कि भाई परपेंडिकुलरिटी 0.03 वेरी कर सकती है डेटम ए के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो डेटम ए यहाँ पे हमारा दे रखा है परपेंडिकुलरिटी 0.03। ड्राइंग में आपको इस तरह का मिलेगा जिसको देख के आप इजीली पहचान जाएंगे कि ये परपेंडिकुलरिटी का सिंबल है और कितना हमारा मैक्सिमम वेरी कर सकता है। परपेंडिकुलरिटी का मतलब क्या होता है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को समझिए। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, परपेंडिकुलर मतलब लंबवत 90 डिग्री। एक ट्रू परपेंडिकुलर से ये कितना वेरी करता है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, आपको इमेज से क्लियर हो रहा होगा कि परपेंडिकुलरिटी क्या होती है, वो ट्रू परपेंडिकुलर से कितना वेरी करता है। एग्जैक्ट 90 डिग्री पे है तो परपेंडिकुलरिटी जो होगी वो जीरो जीरो होगी, ठीक है। इसको चेक करना बिल्कुल आसान है। जो डेटम है उसके रेस्पेक्ट में बिल्कुल परपेंडिकुलर कर लेंगे और उस पर लगाएंगे डायल, डायल को मूव करेंगे, डायल में जितना वेरिएशन आएगा वो वेरिएशन चेक कर लेंगे, जितना वेरिएशन होगा वहीं उसकी परपेंडिकुलरिटी होगी। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, आपको समझ आ रहा होगा, डेटम को सरफेस प्लेट पे रख दिया है ना। ऐसे ही अगर किसी शाफ्ट की सेंटर लाइन के रेस्पेक्ट में उसके फेस की परपेंडिकुलरिटी चेक करनी है तो कुछ इस तरह से चेक होगा। अगर किसी होल के परपेंडिकुलरिटी चेक करनी है तो इसको मेन ड्राइव में लगा के और उसके फेस पे डायल को अप एंड डाउन चेक करके चेक करेंगे। तो अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग तरीके से चेक होता है। आशा करता हूँ आपको परपेंडिकुलरिटी अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो और साथ ही साथ कमेंट करके बता दो यार कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में।